असलाम वालेकों टॉट्स तो आज एक इंपोर्टन टॉपिक के साथ जो अक्सर आप स्टॉड़न्स के यह तो बड़ा कॉमनली जो है वो डिसकस भी होता है वो टॉपिक है प्रोवेंसेज आफ पाकिस्तान तो जैसा के जब भी सवाल पूछा जाता है जब मैं किसी मैट्रीक या इंटर क्लास के भी स्टॉड़न्स से जब यह सवाल पूछता हूं कि प्रोवेंसेज आफ पाकिस्तान कितने हैं तो कोई कहता है चार कोई कहता है पांच तो आज इस चीज़ को मैं थोड़ा सा क्लेर कर कि पाकिसान के provinces originate में हैं कितने तो पहले नंबर पे जो सुबा है मतलब मैं सीक्वेंस नहीं दे रहा एरिया वाइज या पापॉलेशन वाइज कुछ भी नहीं मैं जस्ट लिख रहा हूँ दूसरे नंबर पे आ जाता है सिंध त्रीसरे पे हमारा है के पी के जिसे हम खैबर पक्तून फा कहते हैं इसका ओल्ड नेम भी मैं इतर लिख देता हूँ ओल्ड नेम है NWFP नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोवेंस और चौत्छे नंबर पे जो हमारा एरिया है हमारे पास आता है बलोचिस्तान ये तो हो गए हमारे सूबे अब हम आते हैं जो के हमारा इंपॉर्टन जो सवाल है बच्छों का अक्सर कन्फ्यूज कर रहा हता है वो होता है कि गिलगित बलतिस्तान इसका पूरा नाम है और दूसरा जो है वो है आजाद एंट जमू कश्मीर ये दोनों क्या हैं तो ये जो है एक इसके अंदर जो कॉमन सी चीज़ है इसके दो से तीन चीज़े इनको कहा जाता है जो कॉमन इनके लिए लफ़ इस्तमाल होता है Autonomous State का ये खुद मुफ़तार आजाद रियासते हैं और अगर हम कश्मीर की बात करें ये जो हमारे पास एरिया कंसीडर किया जाता है उसे कहा जाता है AJK जो इंडिया के पास एरिया है वो occupied कश्मीर में और आजाद कश्मीर को जो है वो एक और भी लफ़ इसके लिए इसके तनाजिय का शिकार जो जिसके दरम्यान डिस्प्यूट हो तो ये जो है वो हमारे जो है वो basically capital जो है वो ये सारे provinces है अब एक और चीज़ जो यहां पर आती है सबसे important कि जो अक्सर मैं students से जब सवाल करता हूं कि Islamabad कि सूबे में आता है तो Islamabad अक्सर students जवाब देते हैं sir Punjab क कोई कहता है sir KPK कोई कहता है कि ये जो है वो joint करता है KPK को और इसको तो याद रखें कि जब भी capital की हम बात करेंगे तो capital हमेशा आजाद होता है अब इसका reason क्या बताया जाता है कि आजाद होता क्यों है बेसिकली आजाद होने के पीछे वज़ा ये है कि उसने सूबों पे खुद मुक्तारी दिखानी होती है तो अगर वो किसी सूबे के साथ मर्ज हो जाएगा तो वो कभी भी जो हो आटनॉमस नहीं रहेगा इसलिए पाकिस्तान का जो capital है वो इसलामबाद वो किसी भी सूबे में नहीं आता